भाजपा नेता रंजीत बहादुर का अब एक और बयान सामनी आया है जिसमें उन्होंने बाबा भीमराव को ब्रामण बताया है साथी बस्पा सुप्रीमो मायवती को अपनी पूरी पार्टी के साथ भाजपा की सद्यसता लेने की भी सलह दी है अपने को दलित कहें हमें कोई आपती नहीं है लेकिन मायावती जी तो अपने को दलित की बेटी कहती है अपने को दलित कहती है अपने को दलित कहें कि मैं दलित हूँ एक IS IPS कभी अपने को दलित नहीं कह सकता है दलित का अर्थ दबा पुचला हुआ हुआ होता है इसलिए मैंने ये बात कहीती हुए अंबैदकर जी की बात तो अंबैदकर जी की बात करने वाले जो उनके अन्याई है जो अपने को अंबैदकर बादी कहते हैं और मायावती जी दियो गस्पा के लोग भी अमबैदकर की बात करते हैं। मैं उनको एक बात बताना चाहूंगा। पहले वो समझ लें अमबैदकर जी को। अमबैदकर जी थे कौन ये भी उनको जानने कि अमबैदकर जी भले ही साल कर जातके रहे हूँ। लेकिन इनके जो गुरू थे वो पंडित महादेव अमबैदकर जी थे। इनकी विद्धता और योगिता को देखकर उनके वो प्रियसिस हुए। और उन्होंने अपना अमबैदकर नाम इनको दिया। अमबैदकर ब्राम्ह होते ही। महाराश्टियन ब्राम्हों के आगे कर सब्दलगा होता है। जैसे सिरोड कर, कर लेकर, तेंदुल कर, कर का अर्थ हाथ से होता है। जनेव हमारे कंधे पर इसलिए जनेव को भी कर कहते हैं। ये ब्राम्हण हुए अपने कर्मों के आधार पर अंबेदकर जी स्वयम ब्राम्हन हो गए थे। मैं इनको ब्राम्हन मांगता हूँ। और वो अंबेदकर वादी ही। आज ब्राम्हों कोई का लिदे रहे ही। कितनी अध्यानता की बाद थे। और रह गई अंबेदकर की की। दूसरी बाद उनसे बड़ा राष्ट धर्म को मानने वाला राष्ट प्रेमी दूसरा बिक्ति नहीं हो सकता। वहीं बीजेपी नेता रंजीत बहादूर के बयानों को मायवती और बाबा सहाब का अपमान बताते हुए दलित समाज के लोगों ने बस्पानेता सुरेश चंदर गौतम के नित्रितों में बीजेपी नेता के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बड़बोले बीजेपी नेता हिस्टरी शीटर रंजीत बहादूर श्रीवास्तव को राशुका गेंग्स्टर एक्ट और गुंड़ा एक्ट के तहत कारवाई करते हुए जेल भेजने की मांग कर रहे हैं। इनकी क्या उकात है आप सब लोग जानते हुए बीजेपी में इनकी कहीं कद्र नहीं। इसलिए इन्होंने इनका जो दिवालिया पन है मांसिक दिवालिया पन है पागल पन है वो यह साब धलक रहा है और यह सोज रहें कि हम इस तरह उल्टा सिदा बयान देंगे हो सकता है बीजेपी वले हमको संग्यान में ले ले हो सकता है हिंदू संग्ठन के जो RSS और भी सुन्दे परिसाद ये सब लोग संग्यान में ले ले हमको थोड़ा पूछ हमारी बढ़ जाए लेकिन ऐसे गंदे लोगों के लिए ऐसे क्रिमिनल लोगों के लिए किसी दल में कोई उसको सुना ही और दिखाई नहीं पड़ता कि कहां पर क्या प्राद हो रहा अभी मामूली सी बात आप पहे दिजिए तुरंत फ़यार धर्ज हो जाएगी कोई कमेंट कर देता है कहीं सोचल मीडिया पर तुरंत फ़यार धर्ज हो जाती और इसने बड़े-बड़े भारत र बता दे कि बीजेपी नेता रंजीत बहादुर श्रीवास्तव का मायवती को कम पढ़ा लिखा और नकल करके ललबी पास करने वाला बताते वीडियो सोचल मीडिया पर वैरल हुआ था इससे पहले उन्होंने हाथरस कांड को लेकर शर्मनाक बयान दिया था उन्होंने कहा था कि आखिर लड़कियां खेट में घास काटने जाती ही क्यूं है ऐसी लड़कियों की फाइल भी बंद कर देनी चाहिए और उन्हें मौवजा भी नहीं देना चाहिए लेकिन अब की बार उनके निशाने पर भसपा प्रमुख मायवती हैं बारबंकी से अर